तो 2023 शुरू हो चुका है, मतलब नए गोल्स अचीव करने हैं, नए एडवेंचर्स पर जाना है और कुछ जबरदस्त करके दिखाना है। तो कुछ जबरदस्त करने के लिए बैलेंस बनाना पड़ता है हार्डवर्क और एंटरटेनमेंट का। हार्डवर्क आप संभालो, क्योंकि एंटरटेनमेंट के लिए ये साल भरा हुआ है आपकी फेवरेट Movies और टीवी सीरीज से। 2022 ने हमें हर पॉइंट पर एंटरटेनमेंट प्रोवाइड किया, चाहे हम बात करें DC की तरफ से द बैटमैन, ब्लैक एडम और यहाँ तक कि लीग ऑफ सुपर पेट्स जैसी Movies की, या हम बात करें multiverse of madness, love and thunder और वकांडा फॉरएवर जैसी एम्बिशियस Movies की, या हम बात करें हाउस ऑफ द ड्रैगन और रिंग्स ऑफ पावर जैसे सुपर हिट सीरीज की। 2022 में बहुत दम था, पर 2023 भी कुछ कम नहीं है। यही साल किक स्टार्ट करेगा Marvel Cinematic Universe के फेज 5 को Antman and the wasp Quantumania के साथ, जहां कैंग जैसा खतरनाक विलन क्वांटम रियल्म में हमारा इंतजार कर रहा है। बीच में Marvel हमें एंटरटेन करेगा दो और Movies के साथ। DC की तरफ से बड़े नाम सामने आ रहे हैं। पिछली बिलियन डॉलर हिट मूवी का sequel Aquaman the lost kingdom के साथ साथ तीन DC Movies और आ रही हैं, जिनके अर्ली रिएक्शंस बहुत प्रॉमिसिंग है। इनके अलावा सोनी ने भी हमारे लिए दो धमाकेदार Movies तैयार कर रखी हैं। सीरीज के एंड से जबरदस्त शुरुआत होगी सीक्रेट इन्वेजन के साथ। इसके बाद Marvel डिज्नी प्लस की तरफ से दो पावर पैक सीरीज इस साल को सुपर ऑसम बनाएंगे और Amazon की तरफ से इनविंसिबल का सीजन 2 और मोस्ट प्रोबेबली द बॉयज का सीजन 4 हमें इस साल दिखेंगे। इनके अलावा नॉन Superhero Genre में भी कई जबरदस्त प्रोजेक्ट्स हमारा इंतजार कर रहे हैं। ये साल हमारा है। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज मैं आपको बताने वाला हूं 2023 में आने वाले Superhero रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के बारे में। आपके favourite YouTube channel super super को टोटल 6 साल हो चुके हैं अपने पहले अपलोड से लेकर अभी तक। इसी खुशी में मैं आप में से 20 लोगों को दे रहा हूं Antman and the wasp Quantumania की आईमैक्स टिकट्स, और इसके बारे में आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो बिना स्पॉयलर्स की चिंता करें, चलिए शुरू करते हैं। 2023 की शुरुआत होगी Antman and the wasp Quantumania से। अपने धमाकेदार ट्रेलर से फैंस को एक्साइटेड करने के साथ एंटमैन और वास्प अपनी पिम टीम के साथ वापस आ रहे हैं Antman and the wasp Quantumania में। लोग एंटमैन Movies को उतना भाव नहीं देते, पर इस सीक्वल में कुछ तो बात है। यहाँ पूरे मल्टीवर्स सागा का सबसे खतरनाक विलन हमें हमारे फनी हीरो के सामने दिखेगा और मुझे चिंता हो रही है क्योंकि इस मूवी के साथ एंटमैन ट्रिलॉजी पूरी हो जाएगी, जो कि कहीं ना कहीं इंडिकेशन है मेन कैरेक्टर के हमारे बीच ना रहने का। प्लस यहाँ एंटमैन की बेटी भी अपने Superhero कॉस्ट्यूम में हमें दिखेगी, जो कि कॉमिक्स में तभी हुआ था जब हमने स्कॉट लैंग के एंटमैन को खो दिया था। पर भगवान करे ऐसा ना हो और एंटमैन कैंग के साथ साथ एक और विलन यानी मॉर्डो की बैंड बजा के क्वांटम रियल्म से अपनी फैमिली के साथ बाहर आ जाए। इन सब के अलावा ट्रेलर इंडिकेट कर रहा है जेनेट वैन डाइन की हिस्ट्री की मिस्ट्री की तरफ, जहां से हमें ऐसा लग रहा है कि शायद वो कैंग को पहले से जानती है। फेज 5 की शुरुआत ऐसी खतरनाक मूवी से होने वाली है, इससे बेहतर क्या होगा। 2023 की दूसरी मूवी होगी Shazam fury of the gods, dragons, old gods की बेटियां और मिथिकल क्रिएचर्स। ये मूवी कई सारे रिलीज डेट्स चेंज करने के बाद इस साल हमारे सामने आने वाली है, वो भी पहली बार DC स्टूडियोज के नाम के साथ। मूवी में बिली का Shazam form mid life crisis से डील कर रहा है, पर उसे अपने भाई बहनों के साथ मिलकर दुनिया को बचाना भी है एटलस की बेटियों से।
यहाँ हेलन मिरेन और लूसी लियू के साथ रेशल जेगलर है एंथिया के इंपॉर्टेंट रोल में, पर वो हीरोज की साइड है या विलन्स की साइड ये हमें नहीं पता। और ऐसी ही तो मिस्ट्री चाहिए लाइफ में। इन सब के ऊपर पीस मेकर में दिखने वाले जमील हमें यहाँ दिखेंगे Cinematic Universe वाली वाइब देते हुए। प्लस ये मूवी कॉमिक बुक मूवी का एक बहुत बड़ा रूल तोड़ रही है और मुझे डर तो लग रहा है, पर मैं उतना एक्साइटेड भी हूँ कि कैसे DC उन विलन्स को दिखाएगा जो कॉमिक बुक्स में एग्जिस्ट ही नहीं करते। पर जब तक ड्रैगन दिखते रहेंगे सब बढ़िया रहेगा। 2023 की दो Movies के बाद पहली सीरीज है सीक्रेट इन्वेजन। पूरे एक फेज तक बिना Action के दिखने के बाद निक फ्यूरी वापस आ रहे हैं अर्थ पर Marvel की Disney plus project of the year Secret Invasion के साथ। आपको बिल्कुल नहीं समझ आएगा कि आपको किस पर भरोसा करना है। इस पूरे सस्पेंस के बीच हमारी खलीसी यानी कि एमिलिया क्लार्क अपनी एमसीयू जर्नी शुरू कर रही है एजेंट ब्रांड के रोल में, पर कौन जानता है कि वो कौन है। प्लस ओलिविया कोलमैन भी उनके साथ पहली बार एमसीयू में हमें दिखेंगी। वकांडा फॉरएवर में फ्यूजिटिव बने हुए एवरेट रॉस यहाँ छुप रहे हैं और बेन मेंडलसन के टैलोस यहाँ खतरे में है। ऑल्दो कुछ फैंस चाहते थे कि ये सीरीज एक Avengers मूवी की तरह हमारे सामने आए जैसे इसकी कॉमिक्स आई थी, पर इसका ट्रेलर बहुत प्रॉमिसिंग लग रहा है और हम फैंस एक्साइटेड हैं इस थ्रिलिंग जर्नी के लिए। 2023 की दूसरी एमसीयू मूवी होगी Guardians of the Galaxy volume 3। Guardians हमेशा हमेशा के लिए अलविदा ले रहे हैं अपनी ट्रिलॉजी को कंप्लीट करते हुए Guardians of the Galaxy volume 3 में। रॉकेट का एक आखिरी बार उड़ान भरना, एडम वॉरलॉक का गार्डियंस से टकराना और हाई एवोल्यूशनरी का आतंक, इस मूवी में बहुत कुछ होने वाला है। इन सब के ऊपर क्या मैंने आपको बताया कि मूवी में हम किसी गार्डियन को खो देंगे? ट्रेलर को देखकर फैंस की नजर तो रॉकेट पर है, पर मैंने अपनी ब्रेकडाउन वीडियो में आपको बताया है कि वो कैरेक्टर कौन होगा। इन सब के ऊपर हमें यहाँ ओरिजिन स्टोरी मिलने वाली है रॉकेट रकून की, जिसे हर गार्डियंस मूवी में टीज किया गया है। ये मूवी इस साल की और फेज 5 की दूसरी मूवी है जिसमें एक फ्रेंचाइजी की ट्रिलॉजी आने वाली है, जिसके बाद जेम्स गन हमेशा हमेशा के लिए DC के हो जाएंगे और वो बोल कर भी जा रहे हैं कि गार्डियंस की भी ये लास्ट राइड है। यानी इस साल आखिरी बार अपन पीटर क्विल को नल्ला बोलेंगे। 2023 की दूसरी DC मूवी होगी Flash. पिछले 9 साल से प्रोडक्शन में रहने के बाद, रिलीज डेट कई बार आगे बढ़ाने के बाद, मेन एक्टर की इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी के बाद अब Flash मूवी भगवान करे इस साल रिलीज हो ही जाए। अब ऐसा नहीं है कि मैं सरकाजम या मजाक में ऐसा बोल रहा हूँ, जिन्हें कॉमिक बुक स्टोरी पता है उन्हें पता है कि Flash पॉइंट कितनी ऑसम स्टोरी है और ट्रेलर के हिसाब से इस मूवी में Flash पॉइंट के एलिमेंट्स तो हैं, सारे नहीं पर तगड़े एलिमेंट्स हैं जिसके लिए फैंस बहुत एक्साइटेड है। प्लस यही मूवी डीसीयू को रिबूट करेगी और ये रिबूट हम सब देखना चाहते हैं। मूवी में बैटमैन है, सुपर गर्ल है, मोस्ट प्रोबेबली बैट गर्ल भी है और ना जाने इस time travelling dimension travelling story में हमें क्या क्या दिखे। बस इस साल ये हमें दिख ही जाए। ये मैंने सरकाजम में बोला है। 2023 के गर्मियों की गर्मी और बढ़ाने वापस आ रहे हैं लोकी। ये थोड़ा अश्लील साउंड कर रहा है। पिछले सीजन के एंड के मेजर ट्विस्ट के बाद लोकी सिल्वी और एजेंट मोबियस वापस आ रहे हैं लोकी के सीजन 2 में। लोकी सीरीज Marvel के एंड से डिज्नी प्लस की सबसे पॉपुलर सीरीज है, जहां उसके आगे सिर्फ एक ही सीरीज है, मैंडलोरियन। तो जहां पहला सीजन मल्टीवर्स के गेट खोलकर पूरे एमसीयू को ऊपर नीचे कर गया, वहीं इस सीजन में हमें ये देखना है कि नए कैंग वेरिएंट का आतंक कहां तक पहुंचा, प्लस ये कैंग Quantumania में दिखने वाले कैंग का वेरिएंट है या वही है। इन सब के ऊपर हमें रेंसलेयर की जर्नी भी दिखेगी उसकी सच्चाई को देखने के बाद। पर हम सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं अपने गॉड ऑफ मिस्चिफ को टीवीए के रीसेट से डील करते हुए देखने के लिए, जहां हमें देखना ये है कि वो कैसे समझाएगा सबको कि समय के पार क्या हुआ।
2023 की लास्ट Marvel मूवी होगी द Marvels. फेज 4 में कैप्टन Marvel हमें दो बार दिखी, मोनिका रैम्बो की फोटोन हमें वांडा विजन में अपनी Powers हासिल करती हुई दिखी और कमाला खान की मिस Marvel का Action तो हमने उनकी खुद की सीरीज में देखा। तो पिछले पूरे फेज में इस मूवी के एलिमेंट्स जगह जगह इंट्रोड्यूस करने के बाद अब सवाल ये उठता है कि कैरल डेनवर्स और कमाला का अपनी अपनी जगह स्विच करने का क्या रिजल्ट होगा और इन सब में मोनिका रैम्बो कहाँ फिट होती है। इन सब के ऊपर ज्यादा एक्साइटिंग बात यह है कि South Korean actor Park Seo Joon और जावे एश्टन हमें यहाँ दिखेंगे थोड़े विलनस रोल में, जिनके साथ साथ हमारे निक फ्यूरी सीक्रेट इन्वेजन की प्रॉब्लम से डील करके यहाँ की प्रॉब्लम से डील करेंगे। 2023 की तीसरी DC मूवी है ब्लू बीटल। अगर आपको नहीं पता कि ब्लू बीटल कौन है तो मैं एक पिक्चर पेंट करता हूँ आपके दिमाग में। इमेजिन करो स्पाइडरमैन को आयरन स्पाइडर सूट के साथ। अब ये इमेजिन करो कि इस सूट का एआई एक टीनेजर की बॉडी से हमेशा हमेशा के लिए अटैच हो गया है अपने खुद के विल के साथ। अब इसको जल्दी से ब्लू पेंट कर दो क्योंकि इसका कलर ब्लू है। और हाँ, उस टीनेजर को इमेजिन करो मैक्सिकन अमेरिकन, और इन सब में ऐड करो ब्लू बीटल स्कैरब की जबरदस्त हिस्ट्री जहां वो पिछले दो ह्यूमंस के साथ जुड़ चुका है। और डन, आपको मिलता है ब्लू बीटल। ये मूवी बिना ज्यादा शोर मचाए बनकर तैयार भी हो गई और इसके अचानक रिलीज के अनाउंसमेंट से फैंस हैरान रह गए। 21 साल के जोलो मैरियोना इस कैरेक्टर का रोल प्ले करेंगे और अभी हमें इस मूवी के बारे में इतना ही पता है, पर मुझे ब्लू बीटल के बारे में जितना पता है उस हिसाब से इस मूवी के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। 2023 की last Marvel Disney plus series होगी आयरन हार्ट। वकांडा फॉरएवर में पहले अपने ऑसम मैकेनिकल सूट और बाद में अपने पावर रेंजर सूट में दिखने के बाद सुपर फनी रीरी विलियम्स वापस आ रही है अपनी खुद की सीरीज आयरन हार्ट में। अब वकांडा फॉरएवर में स्टैब्लिश तो हो गया कि रीरी फनी होने के साथ साथ सुपर जीनियस भी है, पर हमें उसकी बैक स्टोरी नहीं पता, नहीं हमें ये पता है कि उसके हाथ स्टार्क टेक आया कहाँ से। इन सब के ऊपर सीरीज का विलन होगा पार्कर रॉबिन्स यानी कि द हुड, जो कि डार्क आर्ट्स और मैजिक यूजर है। अब Science वर्सेस मैजिक की लड़ाई कौन नहीं देखना चाहेगा। प्लस जिम रैश वापस आ रहे हैं सिविल वॉर में दिखने के बाद। ये मेरे जैसे कम्युनिटी फैन के लिए बहुत मस्त बात है। 2023 को एंड करेंगे जेसन मोमोआ एक्वामैन के सीक्वल के साथ। Amber Heard versus Johnny Depp के ट्रायल में जब उस टाइम के डब्ल्यूबी एग्जीक्यूटिव वाल्टर हमाडा को बुलाया गया तो उन्होंने एम्बर हर्ड की एक्टिंग पर सवाल उठाते हुए क्लियरली बोला कि एक्वामैन द लॉस्ट किंगडम एक बड़ी कॉमेडी मूवी होने वाली है, जहां आर्थर कनी यानी एक्वामैन और उसका भाई ऑर्म मेरियस निकलेंगे मोस्ट प्रोबेबली एक Adventure पर। अब ये Adventure क्या होगा इसके बारे में ज़्यादा डिटेल सामने नहीं आई है। हाँ, पर ये क्लियर है कि मूवी में एम्बर हर्ड होंगी अपने मैरा के रोल में, हालांकि उनका रोल थोड़ा कम जरूर कर दिया गया है। इन सारे रिलीज के साथ साथ Spiderman across the Spiderverse March में और क्रेवन द हंटर मूवी हमें दिखेगी अक्टूबर में इस साल सोनी की तरफ से। स्पाइडरमैन across the Spiderverse के लिए फैंस बहुत एक्साइटेड हैं, जहां माइल्स मोरालेस से लेकर पवित्र प्रभाकर तक और सुपीरियर स्पाइडरमैन से लेकर स्पेक्टेकुलर स्पाइडरमैन तक सबकी कंफर्मेशन हो चुकी है, जिनके साथ साथ सुपर विलन द स्पॉट की कंफर्मेशन भी हाल फिलहाल सामने आई। दूसरी तरफ बुलेट ट्रेन में एक जबरदस्त परफॉर्मेंस देने के बाद फैंस एरन टेलर के क्रेवन द हंटर के लिए बहुत एक्साइटेड है, पर उसके लाइव Action पोर्ट्रेयल को लेकर थोड़ी चिंता भी है, क्योंकि मूवी के बारे में बताया गया है कि क्रेवन को प्रोटेक्टर ऑफ नेचुरल ऑर्डर और एनिमल लवर दिखाया जाएगा, जबकि कॉमिक्स में क्रेवन एक बहुत बड़ा हंटर था, इसीलिए उसका नाम क्रेवन द हंटर पड़ा। पर अभी मूवी आने पर ही पता चलेगा कि इस नए टेक का पोर्ट्रेयल अच्छा है या नहीं। Superhero Genre से ही इस साल के अंत में हमें द बॉयज का सीजन 4 देखने को मिल सकता है, जिसके साथ साथ इनविंसिबल का सीजन 2 और द बॉयज की स्पिन ऑफ जेन वी भी कंफर्म है इस साल के रिलीज के लिए।
नॉन कॉमिक बुक Movies के बाहर बात करें तो बारबी और ओपनहाइमर के लिए फैंस ज़्यादा एक्साइटेड हैं। इनके अलावा 2023 पैक्ड है ड्यून पार्ट 2, विचर के season 3, John Wick chapter 4, Mirzapur season 3, Mandalorian season 3, Transformer rise of the beast, Mission Impossible Dead Reckoning, Creed 3 और स्क्रीम 6 जैसे प्रोजेक्ट से। तो तैयार रहे इस SuperSuper साल के लिए। तो दोस्तों ये थी वीडियो इस साल आने वाले प्रोजेक्ट्स की। वीडियो में बताए गए डेट्स अभी के लिए तो कंफर्म है, पर आगे शायद चेंज हो सकते हैं। तो उसके रिगार्डिंग अपडेट्स के लिए आप SuperSuper को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहां आपको रेगुलर अपडेट्स और थोड़े ज़्यादा ऑसम रील्स दिखते रहेंगे। पर फिर भी अगर आपसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको इसको नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें, हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप कैप्टन Marvel को Iron Man से लड़ते हुए देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी Civil War 2 comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.